दोस्तों, आज की फर्स्ट शिफ्ट में कुछ ऐसे प्रश्न आए थे, आज कुछ नहीं मैक्सिमम प्रश्न ऐसे आए थे जो बहुत ही आसान थे। जो लोग पढ़ के जा रहे होंगे, तैयारी करके जा रहे होंगे, आज का पेपर उनके लिए बहुत आसान रहा होगा। चलिए आज ऐसे ही प्रश्नों से हम वीडियो की शुरुआत करते हैं जो मेरे हिसाब से बहुत आसान हैं, तो आपके लिए भी आसान होंगे। पहला क्वेश्चन है कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की। रिपीटेड क्वेश्चन है, बार बार आता है, सभी लोग जानते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है राजा राम मोहन राय। जी हाँ दोस्तों, राजा राम मोहन राय ने वर्ष अठारह सौ अट्ठाईस में ब्रह्म सभा की स्थापना की, जिसे बाद में ब्रह्म समाज के नाम से जाना गया। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि ड्री महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है। तो भी क्वेश्चन रिपीटेड है, इसका आंसर अरुणाचल प्रदेश होगा। जी हाँ दोस्तों, ड्री महोत्सव अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया? ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा? सम्राट अशोक। कब कराया था? तीसरी शताब्दी में, ईसा पूर्व, तीसरी सदी ईसा पूर्व में सांची के महान स्तूप का निर्माण सम्राट अशोक ने कराया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है पुरुष कबड्डी में मैदान की लंबाई कितने मीटर होती है? ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है तेरह मीटर। सीनियर जो पे, पुरुष पेशेवर कबड्डी स्पर्धा होती है उसमें मैट की जो लंबाई होती है तेरह मीटर होती है और चौड़ाई दस मीटर होती है। महिलाओं की अगर बात करें तो बारह मीटर और चौड़ाई आठ मीटर होती है, ठीक है। तो फैक्ट भी ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन फिर से रिपीट हो सकता है। अगला क्वेश्चन, जोया फैक्टर पुस्तक के लेखक कौन है? ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है, तो इसका राइट आंसर है Anuja Chauhan. Next question, an unsuitable boy के लेखक का नाम पूछा गया था, ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है, सबसे आसान क्वेश्चन, आसान क्वेश्चन मिल ही नहीं सकता है। इसका राइट आंसर है करण जौहर। अगला क्वेश्चन है कि गजलों का राजा किसे कहा जाता है या गजलों का सम्राट किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है, जगजीत सिंह इसका राइट आंसर है, ठीक है। एक चीज और जान लीजिए, अगर आपसे गजल का जनक पूछा जाए भारत में तो अमीर खुसरो नाम को ध्यान रखिएगा, ठीक है। अमीर खुसरो को भारत में गजल का जनक माना जाता है। अगला क्वेश्चन है करंट अफेयर से समझ लीजिए लगभग, रोहित शर्मा ने अब तक कुल कितने टी ट्वेंटी मैच खेले हैं? तो चार सौ टी ट्वेंटी मैच रोहित शर्मा ने खेले हैं और ये भारत के पहले ऐसे क्रिकेटर हैं जिन्होंने चार सौ टी ट्वेंटी मैच खेला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के बीच कौन सा सागर है या कौन सा महादेश जोड़ता है, ऐसा कुछ क्वेश्चन था। तो देखिए, पनामा जो जलडमरू मध्य है ये दक्षिणी अमेरिका को उत्तरी अमेरिका से जोड़ता है, पनामा जलडमरू मध्य इसका राइट आंसर होगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा के बाद कौन सा आंदोलन शुरू किया? तो इसका राइट आंसर है सविनय अवज्ञा आंदोलन। ठीक है, अगला क्वेश्चन करंट अफेयर से पूछा गया था कि सबसे पहला जनजाति खेल का आयोजन किस वर्ष किया गया। अब इस क्वेश्चन में मान सकता हूँ कि आप फंस सकते हो। ठीक है, करंट अफेयर्स क्वेश्चन है, बहुत सारे लोगों को जानकारी नहीं होती है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है उड़ीसा। लेकिन ऊपर जो हमने दस क्वेश्चन अभी कराए हैं, ये दसों दसों क्वेश्चन क्या थे, एकदम आसान थे और रिपीटेड क्वेश्चन थे। अगला क्वेश्चन साइंस से है, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है कि कोशिका भित्ति के निर्माण में प्राथमिक उत्पाद क्या होता है। तो सेलुलोज आंसर में दिया हुआ था, सेलुलोज आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया। अब ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, इसमें फंस सकते हैं आप। ठीक है, तो इसको स्किप कर दीजिए ना, ऐसे क्वेश्चन जिसमें आप फंस सकते हैं, नहीं क्लियर है, उसको स्किप कर दीजिए, छोड़ दीजिए, तुक्का मत मारिए, बिल्कुल तुक्का मत मारिएगा। ठीक है, तो साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 हिंदी के लिए अतुल कुमार राय को प्रदान किया गया, उनके उपन्यास चांदपुर की चंदा को। वहीं अगर अंग्रेजी की बात करें तो अनिरुद्ध कानीसेट्टी की पुस्तक Lords of the Deccan Southern India from the Chalukyas to the Cholas को पुरस्कृत किया गया है। तो फैक्ट भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, पंडित जानकी प्रसाद का संबंध किस घराने से है? तो इसका राइट आंसर है बनारस घराना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मानसून किस महीने वापस जाता है? तो अक्टूबर से जनवरी तक का टाइम होता है। देखिए, भारत के उत्तरी पश्चिमी राज्यों में सितंबर की शुरुआत में मानसून की वापसी शुरू हो जाती है। ठीक है, अक्टूबर के मध्य तक यह प्रायद्वीप उत्तरी आधे हिस्से से पूरी तरह से हट जाता है और लगभग दिसंबर के बाद जनवरी तक ये वापस चला जाता है। ठीक है, तो अक्टूबर से जनवरी ये इसका राइट आंसर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारतीय नृत्य के बारे में है जिसका मतलब कोमल होता है और महिलाओं के द्वारा किया जाता है। ठीक है, मतलब कोमल आपको शब्द दिया था, उसका संस्कृत आपको बताना था। ठीक है, चार ऑप्शन आपको दिए हुए थे, अभिनय था, लास्य था, एक दो और थे जो है, तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो है लास्य। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या होगा, लास्य। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि 2023 में अजय सिंह बंगा को किसका अध्यक्ष बनाया गया? तो इसका राइट आंसर है वर्ल्ड बैंक। भारतीय मूल के अमेरिकी अमेरिकी नागरिक अजय बंगा को वर्ल्ड बैंक का चौदहवां अध्यक्ष चुना गया है। वे 2 जून 2023 से कार्यभार संभालेंगे और अगले पाँच वर्ष तक इस पद पर बने रहेंगे। वे वर्ल्ड बैंक के मौजूदा प्रेसिडेंट डेविड मालपास की जगह लेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, सबसे आसान क्वेश्चन, ये कौन नहीं जानता, बच्चा बच्चा जानता है, पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर क्या है, नेपाल में काठमांडू, मतलब नेपाल इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, अब यहाँ से हम कुछ इंग्लिश के प्रश्नों को देख लेते हैं। What is the synonym of determine? Determine का मतलब होता है ठानना। ठीक है, किसी चीज़ को ठान लेना। तो ठानने से मतलब जो भी शब्द आएंगे, जैसे कि डिसाइड है, रिजॉल्व है, रूल है, सेटल है, इसमें से कुछ भी ऑप्शन में रहेगा उसको आप टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन है कि what is the synonym of oblivious? बेखबर। बेखबर का जो है ओब्लिवियस मतलब होता है बेखबर। ठीक है, तो ब्लाइंड है, डीफ है, ठीक है, इनअटेंटिव है, अनकंसर्नेड है, अनफेमिलियर है। अब जैसा रहेगा वर्ड वैसा आप टिक करेंगे। इतना जानते रहिए कि ओब्लिवियस का मतलब होता है बेखबर, ठीक है। अगला question, what is the synonym of clinical. Clinical का मतलब होता है सिनिकल, सिनिकल का मतलब होता है निंदक, मतलब जो दूसरों की निंदा करता हो, ठीक है। तो मतलब मिस एथेंट्रोपिक या पेसिमिस्टिक, जैसा रहेगा वैसा आप टिक करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि one who feeds on human flesh, जो मनुष्य का मांस खाता है उसे क्या बोलते हैं? कैनिबल बोलते हैं, नरभक्षी, ठीक है, कैनिबल नरभक्षी। अगला क्वेश्चन है कि blowing your own trumpet, idiom का अर्थ पूछा गया था। ब्लोइंग योर ओन ट्रम्पेट का मतलब होता है अपनी बड़ाई करना, मतलब to talk about oneself और one's achievement specially in a way that show that one is proud और टू प्राउड। मतलब घमंड में भर करके अपने बारे में, अपनी अचीवमेंट के बारे में, अपनी सफलताओं के बारे में क्या करना, लोगों के सामने बखान करना, मतलब ब्लोइंग योर ओन ट्रम्पेट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है one could on good night. On good night का मतलब होता है अति प्रसन्न, मतलब वेरी हैप्पी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25, मेंटेनेंस और बिहेवियर का स्पेलिंग मिस्टेक पूछा गया था, बताना था इसमें क्या मिस्टेक है। देखिए मेंटेनेंस की जो स्पेलिंग होती है M A I N T E N A N C E, maintenance की स्पेलिंग होती है। बिहेवियर की स्पेलिंग होती है B E H A V I O R, behaviour, ठीक है। तो ये दोनों मैंने कट करके यहाँ पे आपको दे दिया है, ठीक है। दोस्तों 25 क्वेश्चन मैंने कराए हैं, कुछ क्वेश्चन अभी और हैं जो कि मिल नहीं पाए हैं, मिलेंगे निश्चित तौर पर जो है तो मैं पीडीएफ में डाल दूंगा। पीडीएफ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, टेलीग्राम चैनल पर जाके ज्वाइन हो जाइए, वहां से आप फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन प्लीज़ ज्वाइन जरूर हो जाइएगा, सपोर्ट जरूर करिएगा। और अगर चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर लीजिएगा ऐसे एनालिसिस देखने के लिए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।